तो प्रश्न देखते हैं, जहाँ पर दिया गया है कि सिद्ध कीजिए आयोटा का पावर एन प्लस आयोटा का power n plus one plus iota का power n plus two plus iota का power n plus three equal to zero for all n belongs to N. ये जो स्मॉल एन है, ये सभी प्राकृतिक संख्याओं के समुच्चय का कोई एक अवयव है। तो ये हमें सिद्ध करना है। तो चलिए हल पर चलते हैं। लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के सॉल्व करेंगे हम, राइट हैंड साइड तक पहुंच जाएंगे। तो आयोटा का पावर एन प्लस आयोटा का power n plus one plus iota का power n plus two plus iota का पावर एन प्लस थ्री, इसे हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए प्रत्येक पद में आयोटा का पावर एन जो है वो उभयनिष्ठ है, तो उसे हम उभयनिष्ठ निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर पहले पद में बचेगा ए, यहाँ पर देखिए बच जाएगा आयोटा। आयोटा का पावर एन और आयोटा का मल्टीप्लाई करेंगे तब आएगा आयोटा का पावर एन प्लस वन। इसी तरीके से आयोटा का पावर एन में आयोटा का पावर टू मल्टीप्लाई करेंगे तब मिलेगा आपको आयोटा का पावर एन प्लस टू, और यहाँ पर आपको मिलेगा आयोटा का पावर थ्री। और चूंकि आपको पता है कि आयोटा स्क्वायर जो होता है ये माइनस वन होता है और आयोटा क्यूब ये माइनस आयोटा होता है, तो यहाँ पर हम उस वैल्यू को पुट कर देंगे। आयोटा का power n one plus iota minus one और ये माइनस आयोटा। तो देखिए plus one minus one plus iota और माइनस आयोटा ये सारे कैंसिल हो गए और अल्टीमेटली हमें मिल रहा है यहाँ पर आयोटा का power n equal into zero equal to zero. तो यहाँ से हम यह लिख सकते हैं कि आयोटा का पावर एन प्लस आयोटा का power n plus one plus iota का power n plus two plus iota का power n plus three equal to zero for all n belongs to capital N. तो देखिए उदाहरण के तौर पर हम एक ऐसा कर सकते हैं कि एन को किसी एक नंबर से रिप्लेस कर दीजिए। चलिए मैं इसे 490 से रिप्लेस कर दूं। आयोटा का पावर 490 प्लस आयोटा का पावर 491 प्लस आयोटा का पावर 492 प्लस आयोटा का पावर 493। देखिए वन टू थ्री फोर, यहाँ पर भी फोर टर्म है, वन टू थ्री फोर, और जो पावर्स है वो n, n plus one, n plus two, n plus three है। तो इसे जब आप सॉल्व करेंगे तो इक्वल टू ज़ीरो ही मिलेगा। तो इस तरीके से ये एन की किसी भी प्राकृतिक संख्याओं के समुच्चय से कोई एक मान लेकर के हम पुट कर दें तो हमें इक्वल टू ज़ीरो मिलेगा। तो इसको इस तरीके से भी लिखा जा सकता है। सिग्मा का मतलब होता है योगफल। अब आयोटा का पावर पी है, यहाँ पर जो वैल्यू बदलने वाली वो क्या है, पी है। पी की वैल्यू एन होगी, पी इक्वल टू एन, फिर अगली जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी एन, फिर दूसरा एन प्लस वन, तीसरा मिलेगा एन प्लस टू और चौथा मिलेगा एन प्लस थ्री। तो इस तरीके से ये जो पी है ये वैल्यूज़ बदलता जाएगा और आपको इस तरीके से पद मिलते जाएंगे। तो ये जो है इसे हम इसे हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं, या इसका मतलब ये है और इसका मतलब ये है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं जहाँ पर हमें मान ज्ञात करना है। आयोटा का पावर 592 प्लस आयोटा का पावर 590 प्लस आयोटा का पावर 588 प्लस आयोटा का पावर 586 प्लस आयोटा का पावर 584 अपॉन आयोटा का पावर 582 प्लस आयोटा का पावर 580 प्लस आयोटा का पावर 578 प्लस आयोटा का पावर 576 प्लस आयोटा का पावर 574। देखिए आयोटा का पावर में हमें कोई एक पूर्णांक संख्या दी गई है, इसे अब जो सरल करते थे, ये जो घात है इसे चार से भाग दे करके आयोटा के गुणकों के रूप में लिखते थे, वैसा भी हल कर सकते हैं, लेकिन इस प्रश्न को हल करने में आपको काफ़ी समय लग जाएगा, क्योंकि क्योंकि यहाँ पर अंश में पाँच पद है और हर में पाँच पद है। तो उससे अच्छा हम ये करेंगे इसको कि अंश और हर में जो उभयनिष्ठ निकल सकता है उसे हम उभयनिष्ठ निकाल लेते हैं। तो देखिए 592, 590, 588, 586 और 584, सबसे छोटा जो नंबर है वो है 584। तो अंश में हम आयोटा का पावर 584 को उभयनिष्ठ निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास जो वैल्यू होगी वो होगी आयोटा का पावर 8। आयोटा का पावर 584 और 8 को जोड़िए, आपको मिल जाएगा 592। इसी तरीके से पूरे पद में आयोटा का पावर 584 आपको कॉमन निकालना है, तो इसे हम आगे लिख सकते हैं आयोटा का पावर 6 प्लस आयोटा का पावर 4 प्लस आयोटा का पावर 2 प्लस 1। आयोटा का पावर 584 को निकालो तो यहाँ पर हमारे पास आएगा 1 अपॉन, अब देखिए 582, 580, 578, 576 और 574, इसमें सबसे छोटा जो नंबर है वह है आयोटा का पावर 574। इसे आप कॉमन ले लीजिए। जब कॉमन लेंगे तो अगेन यहाँ पर आपको मिलेगा आयोटा का पावर 8। 574 और 8 को ऐड करेंगे आपको मिल जाएगा 582 प्लस आयोटा का पावर 6 प्लस आयोटा का पावर 4 प्लस आयोटा का पावर 2 प्लस 1। ये अंश में ये वाली राशि जो ब्रैकेट में है और हर पे भी, ये दोनों कॉमन है। इन दोनों पद जो हैं होंगे ये कैंसिल हो जाएंगे। आधार समान होने पर भाग देने पर घात घटता है। तो यहाँ पर हमें जो मिल रहा है वो क्या है, आयोटा का पावर 584 वन आयोटा का पावर 574। तो अल्टीमेटली हम इसे लिख सकते हैं आयोटा का पावर 584 माइनस 574। आयोटा का पावर 10, और आयोटा का पावर 10 को कैसे हल करते हैं, इसको 4 के टर्म्स के फॉर्म में लिखते हैं। आयोटा का पावर 4 इंटू टू, ये हो गया 4 और 2 का गुणा करेंगे मिलेगा 8 और घात 2 आपको बच जाएगा। इसे इस तरीके से भी लिख सकते हैं ten upon four equal to, देखिए 10 को आप 4 से भाग देंगे तो 2 बार जाएगा, 8 और 2 शेषफल बचेगा। तो इस तरीके से हमने ये 4 यहाँ पर लिखा, ये 2 हमने यहाँ पर लिखा और ये 2 हमने यहाँ पर लिखा।
चूँकि आयोटा का पावर फोर ये जो होता है ये वन होता है और आयोटा का पावर टू ये माइनस वन होता है। यहाँ पर वैल्यू पुट कर दीजिए, यहाँ से आपको मिल जाएगा वन का पावर टू और ये माइनस वन, अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा माइनस वन, और यही इस प्रश्न के लिए उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, जहाँ पर है कि दर्शाइए कि आयो वन प्लस आयोटा का पावर टेन प्लस आयोटा का पावर ट्वेंटी प्लस आयोटा का पावर थर्टी एक वास्तविक संख्या है। तो इसे हमें हल करना होगा। अगर ये वास्तविक संख्या मिल जाती है तो हम कहेंगे कि ये जो एक्सप्रेशन है या व्यंजक है यह एक वास्तविक संख्या है। चलिए हल। वन प्लस आयोटा का पावर टेन प्लस आयोटा का पावर ट्वेंटी प्लस आयोटा का पावर थर्टी। एक एक पद को भी आप हल करके ऐड कर सकते हैं या फिर एक साथ सारे पदों को हल कर सकते हैं। तो हम एक काम करते हैं, पैरेलली इसे हल करते जाते हैं। आयोटा का पावर टेन इसे हम लिख सकते हैं फोर इंटू टू, एट आ गया, और फिर यहाँ पर आएगा आयोटा का पावर टू। सिमिलरली इसे लिखेंगे आयोटा का power five into four into five, ये ट्वेंटी आ जाएगा। और फिर अगला पद आएगा आयोटा का पावर फोर इंटू सेवन, सात और चार का गुणा करेंगे मिलेगा अट्ठाईस और घात दो बच रहा है, उसे हम इस तरीके से लिखेंगे। आपको पता है कि आयोटा का पावर फोर ये वन होता है और आयोटा का पावर टू ये माइनस वन होता है। उसका हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। वन प्लस आयोटा का पावर फोर वन रखेंगे तो वन का पावर टू वन मिलेगा और आयोटा का पावर टू यहाँ पर है, तो इसे हम लिख सकते हैं one into minus one plus iota का पावर फोर है, वन लिखेंगे और इसका पावर है फाइव। इसी तरीके से यहाँ पर आयोटा का पावर फोर है तो वन का पावर सेवन आप वन लिख सकते हैं और आयोटा का पावर टू है आप लिख दीजिए माइनस वन। तो इस तरीके से हमें क्या मिलने वाला है, वन ये प्लस वन और ये इस पद का माइनस वन और फिर ये अगेन प्लस वन और यहाँ से हमें मिल रहेगा minus one, plus one minus one plus one minus one, ये सब कैंसिल हो गया, अल्टीमेटली आया ज़ीरो। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि ये जो वन प्लस आयोटा का पावर टेन प्लस आयोटा का पावर ट्वेंटी प्लस आयोटा का power thirty equal to zero है, तो इस तरीके से यह एक वास्तविक संख्या है। देखिए यहाँ पर प्लस आयोटा इंटू ज़ीरो लिख सकते हैं, तो इस तरीके से इसे ना ही इस पद को आप नहीं भी लिखेंगे तब भी चलेगा। तो हमें जो संख्या मिल रही है वो क्या है, वास्तविक संख्या मिल रही है। इस वजह से वन प्लस आयोटा का पावर टेन प्लस आयोटा का पावर ट्वेंटी प्लस आयोटा का पावर थर्टी एक वास्तविक संख्या होगी। अगला प्रश्न है, वन प्लस आयोटा का पावर टू प्लस आयोटा का पावर फोर प्लस आयोटा का पावर सिक्स, इस तरीके से अप टू आयोटा का पावर ट्वेंटी, इसका मान हमें ज्ञात करना है। ये क्या वैल्यू होगी? तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए, देखिए कि अगर हम दो दो की पेयर बना लें, चलिए पहले ये देख लेते हैं यहाँ पर ये आयोटा का पावर टू है, फिर फोर है, फिर सिक्स है, तो अगला जो पद हमें मिलेगा ये मिलेगा आयोटा का पावर एट। इसका मतलब ये कि यहाँ पर आयोटा का जो पावर है, घात है, वो दो के पहाड़े का संख्या है। आगे मिलेगा आयोटा का पावर टेन, ट्वेल्व, फोर्टीन, सिक्सटीन, eighteen और लास्ट में क्या मिलेगा, ट्वेंटी मिलेगा। तो यदि हम दो दो की पेयर बना लें और इसे हल करने की कोशिश करें तो हम हल तक पहुंच सकते हैं। तो वन प्लस आयोटा का पावर टू प्लस आयोटा का पावर फोर प्लस आयोटा का पावर सिक्स प्लस आयोटा का पावर एट प्लस आयोटा का पावर टेन, ये अप टू जाएगा आयोटा का पावर ट्वेंटी तक। तो देखिए ये पहला पद हो गया वन, दूसरा पद हो जाएगा माइनस वन। क्यों? आयोटा का पावर टू जो होता है वो माइनस वन होता है। इसी तरीके से आयोटा का पावर फोर वन होता है, लेकिन आयोटा का पावर जो सिक्स है इसे आप लिख सकते हैं आयोटा का पावर फोर इंटू आयोटा का पावर टू। आयोटा का पावर फोर ये वन होता है और आयोटा का पावर टू ये माइनस वन होता है। तो यहाँ से ये जो वैल्यू मिलेगी ये आपको मिल जाएगी माइनस वन। इसी तरीके से आयोटा का पावर एट है, आयोटा का पावर एट को आप लिख सकते हैं आयोटा का पावर फोर इंटू टू घात में रहेगा। तो इस तरीके से आयोटा का पावर फोर वन होता है, वन का पावर टू आप हल करेंगे आपको मिल जाएगा वन। अगला पद भी आपको मिल जाएगा माइनस वन। इस तरीके से देखिए आप इसको हल करते जाएंगे करते जाएंगे तो लास्ट में जो पद आपको मिलेगा ये आयोटा का पावर सिक्सटीन और एटीन होगा और लास्ट में आयोटा का पावर ट्वेंटी वाला जो पद होगा वो बच जाएगा। तो आयोटा का पावर ट्वेंटी जो है इसे आप हल करें तो आपको क्या मिल जाएगा, आयोटा का पावर फोर और इसका पावर आ जाएगा फाइव। आयोटा का पावर फोर की वैल्यू होती है वन और वन का पावर फाइव इक्वल टू मिल जाएगा वन। तो यहाँ पर आयोटा का पावर जो ट्वेंटी है इसे आप लिख सकते हैं वन। देखिए माइनस वन प्लस वन ये कैंसिल, जीरो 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 और लास्ट में आपको मिल जाएगा वन। तो इस तरीके से हमको हल, इस एक्सप्रेशन को हल करने पर मिल रहा है वन, जो कि इसके लिए उत्तर है। अगला प्रश्न है, सरल कीजिए square root over minus four into square root over minus nine upon four. तो इसको हल करने के लिए आपने देखा हुआ है कि वर्गमूल के अंदर यदि कोई निगेटिव क्वांटिटी होती है तो square root minus one into something उस नंबर के फॉर्म पे हम लिखते हैं। तो यहाँ पर ये जो स्क्वायर रूट माइनस फोर है इसे आप लिख सकते हैं minus square root minus one into square root four. इसी तरीके से यहाँ पर ये जो नंबर इसे आप लिख सकते हैं माइनस वन और ये रूट नाइन और ये अपॉन रूट फोर। ये जो क्वांटिटी है इसे हम आयोटा कहते हैं, तो ये आपको मिल जाएगा आयोटा स्क्वायर रूट फोर है तो ये आपको मिल जाएगा टू इंटू अगेन ये आपको मिल जाएगा आयोटा और स्क्वायर रूट नाइन ये आपको मिल जाएगा थ्री और ये upon two square root four. Iota into iota करेंगे आपको मिल जाएगा iota square three into two करेंगे आपको मिल जाएगा सिक्स, तो सिक्स अपॉन टू यहाँ पे आपको मिल जाएगा थ्री और आयोटा स्क्वायर जो होता है ये माइनस वन होता है, क्योंकि iota square equal to minus one. ये वैल्यू आप पुट करेंगे तो आपको अल्टीमेटली जो उत्तर मिल रहा है ये होगा माइनस थ्री। अगले प्रश्न में हमें हल करना है वन माइनस आयोटा का पावर फोर। तो ये ए माइनस बी का पावर फोर के फॉर्म पे है। आप इसे डायरेक्ट अगर आपको इसका एक्सपेंशन पता है, विस्तार पता है तो आप लिख सकते हैं, और अगर आपको इसका विस्तार नहीं पता तो आप लिखेंगे वन माइनस आयोटा का पावर फोर है, इसे लिख सकते हैं वन माइनस आयोटा का power two, one minus iota और ये पूरा ब्रैकेट का पावर टू और ये अपॉन पावर में अगेन टू, तो टू इंटू टू करेंगे तो आपको मिल जाएगा फोर। और ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर के फॉर्म में है, ये होता है A square minus two A B plus B square. तो उसका हम यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं। तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, वन का स्क्वायर मिलेगा one minus two A B, तो मिल जाएगा टू आयोटा प्लस आयोटा का पावर टू और इसका पावर टू। तो इस तरीके से आपको मिलने वाला है वन माइनस टू आयोटा और आयोटा का पावर टू होता है माइनस वन, ये प्लस वन और ये माइनस वन कैंसिल हो जाएगा, आपको मिलेगा माइनस टू आयोटा का पावर टू। माइनस का पावर माइनस टू आयोटा का पावर टू, यहाँ पर दो जो है ये सम संख्या है, तो माइनस का पावर टू अगर करेंगे या स्क्वायर करेंगे तो आपको मिल जाएगा प्लस टू का मिल जाएगा फोर और आयोटा का पावर टू। तो इस तरीके से लिख सकते हैं फोर इंटू माइनस वन, ये आपको मिल जाएगा माइनस फोर और ये इसके लिए उत्तर है। या फिर आप इसे इस तरीके से लिख सकते हैं minus four plus iota into zero, चाहे ये भी लिख सकते हैं और ये भी लिख सकते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं जहां पर हमें ज्ञात करना है one by three plus three iota का पावर थ्री, इसे हमें हल करना है। तो ये ए प्लस बी का क्यूब ये आपको पता होना चाहिए। ए प्लस बी का क्यूब क्या होता है, A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square, या फिर इसे इस तरीके से भी लिख सकते हैं A cube plus B cube plus three A B और ए प्लस बी। इसे हल करेंगे तो आपको यही पद मिलने वाला है। तो ए प्लस बी का क्यूब इसे हल करते हैं तो आपको मिलेगा A cube one by three का cube, b cube three iota का cube plus three a square b plus three a b square. देखिए वन बाई थ्री का क्यूब है, आपको मिल जाएगा one upon twenty seven plus, इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा twenty seven iota cube plus, इस पद को हल करेंगे <clears throat> इस पद को हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा आयोटा, और अंतिम पद को जब आप हल करेंगे तो मिल जाएगा नाइन आयोटा स्क्वायर। ये देखिए ये थ्री और थ्री है, वन बाई थ्री का स्क्वायर है तो नीचे में भी तीन का घात दो है, ऊपर में तीन का घात दो है, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, अल्टीमेटली आपके पास बचेगा आयोटा। और इसी तरीके से ये थ्री और ये थ्री कैंसिल हो गया, थ्री का power two that is nine और आयोटा का power two that is iota square. आपको पता है कि आयोटा का पावर टू ये माइनस वन होता है और आयोटा का पावर थ्री ये माइनस आयोटा होता है। तो इस तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पे इसको हल करने के लिए। आपको मिल जाएगा one upon twenty seven minus twenty seven iota plus iota minus nine, यहाँ पर हमने वैल्यू पुट कर दिया है। इसे जब आप हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा वन अपॉन ट्वेंटी सेवन, ये माइनस ट्वेंटी सेवन आयोटा और ये प्लस आयोटा है, तो ये मिलेगा माइनस ट्वेंटी सिक्स आयोटा और ये माइनस नाइन। अब जब ये पद और ये पद वास्तविक संख्याएं हैं, इसको हल करेंगे तो आपको जो लघुत्तम समापवर्त्य मिलेगा ये मिलेगा आपको ट्वेंटी सेवन और ये मिलेगा one minus two forty three और ये माइनस ट्वेंटी सिक्स आयोटा। इसे और हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा minus two forty two upon twenty seven minus twenty six iota, और यही इस प्रश्न के लिए उत्तर है। अगला प्रश्न है, सरल कीजिए, minus square root three plus minus two जो है वो रूट के अंदर में है, into two root three minus iota. तो पहले तो हम इसका सरलीकरण कर लेते हैं कि ये देखिए कि स्क्वायर रूट के अंदर निगेटिव क्वांटिटी है, तो इसे हम लिखेंगे minus root over three plus minus one का स्क्वायर रूट और ये रूट टू और ये टू रूट थ्री और ये माइनस आयोटा। ये जो है ये आयोटा है, क्योंकि हम आयोटा जो होता है ये स्क्वायर रूट माइनस वन होता है, तो इसको हम आयोटा से रिप्लेस कर देते हैं, प्लस आयोटा रूट टू। इसी तरीके से ये two root three minus iota. अब इसका गुणा कर देते हैं वितरण नियम का उपयोग करके। माइनस रूट थ्री से इस पूरे पद का गुणा होगा और आयोटा रूट टू से इस पूरे पद का गुणा होगा।
इसे जब हल करेंगे तो देखिए रूट थ्री और ये रूट थ्री अल्टीमेटली थ्री आएगा तो माइनस टू इंटू थ्री, ये माइनस और ये minus plus iota root three plus, ये भी प्लस है और ये भी प्लस है, अल्टीमेटली प्लस मिलेगा। आयोटा टू रूट टू और रूट थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट सिक्स मिल जाएगा। माइनस ये प्लस है और ये माइनस है तो माइनस मिलेगा। आयोटा इंटू आयोटा करेंगे तो मिलेगा आपको आयोटा स्क्वायर और ये रूट टू यहाँ से। आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा minus six plus iota root three plus two root six. देखिए आयोटा स्क्वायर है, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, यहाँ पर पुट करेंगे तो आपको मिल जाएगा प्लस रूट टू। अब इसे आप हल करके लिखना चाहें, यहाँ पर ये आयोटा मिसिंग था, मैंने यहाँ पर इसे लिख दिया। देखिए minus six plus iota root three और ये आयोटा टू रूट सिक्स, फिर minus iota square root two solve करने पे आपको ये मिल जाएगा। ये दोनों काल्पनिक संख्या हैं और ये और ये वास्तविक संख्या हैं, तो वास्तविक संख्याओं को एक साथ लिख लेते हैं और काल्पनिक संख्याओं को एक साथ लिख लेते हैं। आयोटा अगर कॉमन निकाल लें तो मिलेगा root three plus two root six, या फिर आप लिख सकते हैं root two minus six plus iota root three plus two root six, और यही इसका सरलतम रूप है। अगले प्रश्न में है, सरल कीजिए three minus two iota into two plus three iota upon one plus two iota into two minus iota. इसे हमें हल करना है। तो सामान्य जिस तरीके से हम गुणा करते हैं उसी तरीके से गुणा करेंगे। क्या होगा, आगे हमें मिलेगा थ्री इंटू ये पूरा का पूरा टर्म, फिर माइनस टू आयोटा और ये पूरा का पूरा टर्म अपॉन, फिर ये one into this two minus iota और फिर प्लस टू आयोटा और इसके साथ ये पूरे पद का गुणा। आगे हल करेंगे, थ्री इंटू टू करेंगे आपको मिल जाएगा सिक्स, थ्री इंटू थ्री करेंगे आपको मिल जाएगा नाइन आयोटा और minus sign two into two that is four iota, ये माइनस और प्लस माइनस थ्री और टू का मल्टीप्लाई सिक्स, आयोटा और आयोटा का मल्टीप्लाई आयोटा स्क्वायर अपॉन ये मिलेगा आपको टू माइनस आयोटा माइनस, यहाँ पर ये प्लस होगा, ये प्लस है और ये प्लस है, अल्टीमेटली प्लस टू और टू का मल्टीप्लाई करेंगे मिलेगा फोर और आयोटा, और यहाँ पर ये प्लस और ये माइनस का मल्टीप्लाई होगा माइनस और टू आयोटा का पावर टू। देखिए सिक्स प्लस नाइन आयोटा और माइनस फोर आयोटा है यहाँ पर, इसे हल करके आप लिख सकते हैं फाइव आयोटा। देखिए आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन, वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो ये मिल जाएगा आपको प्लस सिक्स। इसी तरीके से टू फोर आयोटा और ये माइनस आयोटा, आप लिखेंगे थ्री आयोटा, ये minus two iota square, iota square की वैल्यू माइनस वन यहाँ पुट करेंगे तो आपको मिल जाएगा प्लस टू। आगे हल करेंगे मिल जाएगा twelve plus five iota upon ये फोर प्लस थ्री आयोटा। तो यहाँ पर ये twelve plus five iota upon four plus three iota ये Z one upon Z two के फॉर्म पे है। ये सबसे सरलतम रूप नहीं है, तो इसका हम परिमेयकरण कर देते हैं। परिमेयकरण कर, कैसे करते हैं? हर के संयुग्मी के साथ गुणा व भाग कर देते हैं। अब इसे जिस तरीके से हमने यहाँ पर गुणा किया था उस तरीके से आप गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा, देखिए twelve into this forty eight, twelve into minus three iota ये मिल जाएगा माइनस थर्टी सिक्स आयोटा। फिर फाइव आयोटा इंटू फोर आपको मिल जाएगा twenty iota, five iota into minus three iota मिल जाएगा माइनस फिफ्टीन आयोटा स्क्वायर। इसी तरीके से ये a plus b a minus b ये आपने पहले से पढ़ रखा है कि a plus b into a minus b ये होता है a square minus b square. A का स्क्वायर है फोर, फोर का स्क्वायर दैट मीन्स सिक्सटीन और माइनस थ्री आयोटा स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर नाइन और आयोटा का आयोटा स्क्वायर। अब इसे हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा sixty three minus sixteen iota upon, देखिए माइनस यहाँ पर ये माइनस नाइन आयोटा स्क्वायर है, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन पुट करेंगे तो नीचे में आपको हर में मिल जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं sixty three upon twenty four minus sixteen upon twenty, sixty three upon twenty five minus sixteen upon twenty five iota, और यही इसके लिए उत्तर है। अगला प्रश्न है, सिद्ध कीजिए यह एक शुद्ध वास्तविक संख्या है। तो उसमें पहला पद है two plus three iota upon three plus four iota into two minus three iota upon three minus four iota. ये पहला प्रश्न। तो चलिए इसे हम हल करते हैं। देखिए ये ए प्लस बी और ए माइनस बी, अगेन ये ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म पे है। तो इसे अब हम हल करेंगे तो आपको जो वैल्यू मिलने वाली है, पहले इस प्रश्न को हम लिख लेते हैं इसी तरीके से, और फिर ये two minus three iota upon three minus four iota equal to a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर अपॉन सिमिलरली थ्री का स्क्वायर माइनस फोर आयोटा का स्क्वायर। टू का स्क्वायर करेंगे आपको मिल जाएगा फोर माइनस थ्री आयोटा का स्क्वायर करेंगे मिल जाएगा nine iota square upon nine minus sixteen iota square. अंश में आपको मिलेगा four plus nine upon nine plus हर में सिक्सटीन। चूँकि iota square equal to minus one होता है, यहाँ पर पुट करेंगे तो ये प्लस नाइन हो जाएगा और यहाँ पर पुट करेंगे तो ये प्लस सिक्सटीन हो जाएगा, तो आपको मिल जाएगा थर्टीन अपॉन ट्वेंटी फाइव। चूँकि यह वास्तविक संख्या है अतः आप कह सकते हैं कि Two plus three iota upon three plus four iota into two minus three iota upon three minus four iota, यह एक वास्तविक संख्या है। इसी तरीके से इसमें एक दूसरा प्रश्न है जिसमें three plus two iota upon two minus three iota plus three minus two iota upon two plus three iota, हमें यह दिखाना है कि यह एक शुद्ध वास्तविक संख्या है। इसके लिए आप लघुत्तम समापवर्त निकाल करके भी हल कर सकते हैं या फिर आप अलग-अलग पदों को हल कर लीजिए और फिर उसे जोड़ दीजिए। तो हम पहले अलग-अलग पदों को हल कर लेते हैं। Three plus two iota upon two minus three iota, इसे हल करने के लिए आप हर का परिमेयकरण करेंगे तो three plus two iota upon two minus three iota into two plus three iota upon two plus three iota. आगे हल कीजिए, इसे आप गुणा करेंगे तो three into two that is six, three into three that is nine iota, फिर plus two into two four और ये आयोटा, फिर two into three that is six iota into iota iota square. नीचे देखिए ये ए माइनस बी और ए प्लस बी के फॉर्म पे है, ए का स्क्वायर लिखेंगे और इसी तरीके से आप बी का स्क्वायर लिखेंगे। अंश को हल करेंगे तो मिल जाएगा सिक्स प्लस थर्टीन आयोटा और आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है, यहाँ पर पुट करेंगे मिल जाएगा माइनस सिक्स अपॉन टू का स्क्वायर फोर और यहाँ पर आपको मिल जाएगा ये iota square minus one minus minus ये प्लस और थ्री का स्क्वायर नाइन, माइनस सिक्स और प्लस सिक्स कैंसिल हो गया, आपको मिल रहा है थर्टीन आयोटा अपॉन थर्टीन। तो इसे हम एक समीकरण दे देते हैं। इसी तरीके से दूसरा three minus two iota upon two plus three iota है, इसे हल करने के लिए इसका भी हम परिमेयकरण करेंगे तो टू माइनस थ्री आयोटा से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे। इसे आगे हल करेंगे तो three into two that is six, three into three that is nine iota, ये माइनस फोर आयोटा और minus minus plus six iota square upon a plus b a minus b a square minus b square. Iota square की वैल्यू होती है माइनस वन, यहाँ पर आप पुट कर दीजिए तो मिल जाएगा सिक्स माइनस थर्टीन आयोटा, यहाँ पर पुट करेंगे तो मिल जाएगा minus six upon four, three का स्क्वायर नाइन और आयोटा स्क्वायर माइनस वन यहाँ पुट करेंगे तो आपको मिल जाएगा प्लस, प्लस सिक्स और माइनस सिक्स कैंसिल, अल्टीमेटली आपको मिल रहा है minus thirteen iota upon thirteen. देखिए थर्टीन आयोटा अपॉन थर्टीन और ये minus thirteen upon iota upon thirteen, दोनों को अगर आप ऐड कर देंगे तो आपको मिल रहा है three plus two iota upon two minus three iota plus three minus two iota upon two plus three iota equal to zero. तो इस तरीके से ये जो संख्या है ये क्या है, वास्तविक संख्या है, या फिर यहाँ पर भी आप लिख सकते हैं ये एक वास्तविक संख्या है और यही हमें सिद्ध करना था।